कहानी 25 गजेंद्र मोक्ष। आर्त कंठ से निकली हुई पुकार भगवान के कानों में अवश्य पड़ती है। क्षीर सागर में त्रिकूट नाम का एक पर्वत था। पर्वत की उपत्यका में वरुण का आश्रम था। आश्रम के पास ही एक उपवन था, जिसका नाम ऋतुमान था। उपवन में भांति भांति के फूलों और फलों के वृक्ष थे। सुगंध से भरी हुई हवाएँ दिन रात चला करती थीं। भांति भांति के सुंदर पक्षी अपने मधुर शब्दों से उसे मधुरता का लोक बनाए रहते थे। उपवन में मृग, नीलगाय और हाथी भी रहा करते थे। हाथियों का एक समूह दिन रात इधर उधर विचरण किया करता था। उनका यूथपति भी था, जिसे गजराज या गजेंद्र कहते थे। गजेंद्र बड़े ही डील डॉल और लंबी सूंड वाला था। वो था तो हाथी, किंतु बड़ा बुद्धिमान और ज्ञानी, अच्छे विचारों वाला था। उपवन के मध्य में एक सरोवर भी था, जो शीतल और चांदी के समान उज्जवल जल से भरा होता था। सरोवर में कमलों के फूल भी खिले हुए थे, जिन पर भ्रमर मधुर शब्दों में गुंजार किया करते थे। दोपहर का समय था, धूप तेज थी। गजेंद्र को तृषा का अनुभव हुआ। वो पानी पीने के लिए सरोवर के तट पर जा पहुँचा। गजेंद्र सरोवर में सूंड डालकर पानी पीने लगा। जब पानी पी चुका तो उसे जल में क्रीड़ा करने की सूझी। वो सरोवर के भीतर घुस गया और सूंड से पानी उठा उठाकर अपने ऊपर डालने लगा। जब स्वयं अच्छी प्रकार नहा चुका तो किनारे पर खड़ी हथिनियों के ऊपर सूंड से पानी डालने लगा। उसे क्या पता था कि काल के समान प्रचंड मगर उसकी ओर क्रूरता भरी दृष्टि से देख रहा है। गजेंद्र अपनी आनंद क्रीड़ा में मग्न था। सहसा ग्राह ने धीरे धीरे उसके पास जाकर उसके पैर को अपने मुख से पकड़ लिया। वो गजेंद्र को पकड़कर गहरे जल की ओर खींचने लगा। खिंचाव से गजेंद्र चकित हुआ। उसे पता चल गया कि कोई भयानक जल जंतु उसे गहरे पानी की ओर खींच रहा है। गजेंद्र ग्राह के खिंचाव से बचने का प्रयत्न करने लगा। वो बल लगाकर किनारे की ओर बढ़ने लगा, किंतु ग्राह अपने घर यानी पानी में था और गजेंद्र अपने घर यानी स्थल से बाहर था। यद्यपि गजेंद्र बलवान था, किंतु पानी के भीतर होने के कारण उसका बल नहीं लग रहा था।
अधिक बल लगाने पर भी गजेंद्र का बस नहीं चल रहा था। वो गहरे पानी की ओर खिंचता जा रहा था, खिंचता जा रहा था। किनारे पर खड़े हुए हथिनियों ने भी गजेंद्र की सहायता की, किंतु फल नहीं निकला। ग्राह गजेंद्र को गहरे पानी की ओर खींचे लिए जा रहा था, खींचे लिए जा रहा था। गजेंद्र ने जब ये देखा कि अब वो किसी प्रकार भी ग्राह से बच नहीं सकता तो उसे प्रभु की याद आई। उसने सोचा, इस समय निर्बलों के सहायक भगवान को छोड़कर दूसरा कोई उसे नहीं बचा सकता। वो आर्त कंठ से भगवान को पुकारने लगा। हे निर्बलों के बल, मैं निर्बल आपकी शरण में हूँ। इस समय मेरा बल काम नहीं कर रहा है। दया करके मेरी सहायता कीजिए। मुझे ग्राह के मुख से छुड़ाइए। हे अशरण शरण, मैं निराश्रित हूँ। मुझे शरण देने वाला कोई नहीं है। आप दया के सागर हैं। मुझे अपनी शरण में लीजिए। ग्राह रूपी काल के मुख से मुझे छुड़ाइए। हे दीन बंधु आप दीनों के भाई हैं, सखा हैं। मैं सबसे बड़ा दीन हूँ। जगत में मेरा अपना कोई नहीं है। मैं सर्वहारा दीन आपको पुकार रहा हूँ। हे जगत के स्वामी, मेरी रक्षा कीजिए। हे तीनों प्रकार के दुखों को नाश करने वाले, मेरे दुख का नाश कीजिए। हे निर्भय, मुझे अपने शरण में लेकर भय रहित बनाइए। हे कालजेता, इस काल रूपी ग्राह से मेरी रक्षा कीजिए। आर्त कंठ से निकली हुई पुकार भगवान के कानों में जा पड़ी। भगवान श्रीहरि गरुड़ पर सवार होकर आंधी के समान चल पड़े। वे शीघ्र ही जल में मृत्यु से जूझते हुए गजेंद्र को दिखाई पड़े। गजेंद्र ने अपनी सूंड से कमल का एक फूल तोड़कर भगवान हरि के चरणों की ओर बढ़ाते हुए कहा, प्रभु, मुझ निर्बल के कमल पुष्प को स्वीकार कीजिए, मुझे ग्राह से बचाइए। भगवान श्री हरि शीघ्र ही पानी में कूद पड़े। उन्होंने देखते ही देखते ग्राह को मार डाला। गजेंद्र के मुख से छूटकर किनारे पर पहुँच गया। भगवान की ओर वो देखने लगा, किंतु अब भगवान वहाँ कहाँ थे? वे गजेंद्र को ग्राह के मुख से छुड़ाकर अदृश्य हो चुके थे। ग्राह पूर्व जन्म में एक गंधर्व था। एक ऋषि के श्राप से ग्राह के रूप में पैदा हुआ था। इसी प्रकार गजेंद्र भी अपने पूर्व जन्म में इंद्रद्युम्न राजा था, किंतु अगस्त्य ऋषि के श्राप के कारण हाथी के योनि में पैदा हुआ था। दोनों को ही अपने पूर्व जन्म का स्मरण था। भगवान श्रीहरि का स्पर्श होने पर दोनों ही जन्म मरण के बंधनों से मुक्त हो गए। भगवान श्रीहरि के दिव्यधाम में चले गए। भगवान श्री हरि की कृपा प्राप्त होने पर मनुष्य को मुक्ति तो मिल ही जाती है, दिव्यधाम की प्राप्ति भी होती है। अतः मनुष्य को भगवान श्री हरि की कृपा को प्राप्त करने का प्रयत्न करना चाहिए। कहानी 25 गजेंद्र मोक्ष समाप्त।